भगवान बिर्शा मुंडा की जोहार जारखन मरांग बुरु की धर्ती को मेरा शत्षत प्रणाम निर्वान भूमी पारसनाज को भी मेरा प्रणाम आप सभी इतनी विशाल संख्या में हमें आशिरवाद देने आये है आपका यही जोश यही उत्सा जिसके कारण देश में एक ही गुंज है मैं भी आ रहा था तो वो गुंज यहां पर भी सुनाई देती है और वो गुंज है अपकी बार चार सो पार अपकी बार अपकी बार अपकी बार अपकी बार और साथियों यह चार सो पार का नारा ऐसे ही नहीं लग रहा है यह तभी लग रहा है जब मोदी की गारंटी पर देश भरोसा कर रहा है मैं सबसे पहले सौम्यता के धनी अत्यंत सराल मेरे बहुत पिराने मित्र बाबुलाल जी का धन्यवात करता हूँ कि आज उन्होंने मुझे आपके बीच में से निकाल करके आप सबके दर्शन करने का सवभाग्य दिया मैं इसले उनका आभारी हूँ आप सबकी माफी मांगने आ चाहता हूँ आप सबकी शमा मांगना चाहता हूँ चमा इसलिए कि जो पैंडाल हमने बनाया है वो बहुत छोटा पड़ गया और बड़ी मुश्किल से 5% लोग पैंडाल में है और 95% लोग बहार दूप में तप रहे हैं यह जो दूप में तप रहे हैं आपको जो अस्विदा हुई इसके लिए मैं शमा मांगता हूँ लेकिन इस दूप में भी तप करके आप जो हमें आशिरवाद दे रहे हैं कार्य करने की एक नई उर्जा और प्रेना दे रहे हैं आप सबको जारखन के मेरे प्यारे भाईयों बहनों आप जो तप कर रहे हैं न यह तप मैं बेकार नहीं जाने दूँगा मैं विकास करके ब्याज समेत यह आपकी तपस्या को लोटा हूँगा यह मैं आपको गारंटी देता हूँ हॉआगा घपस्त全 marche हॉआगा हाँ हॉआ हो हॉआ कभी कभी मैं सोचता हूँ कि पता नहीं कितने जन्मों का पुन्य होगा मुझे जो आप मुझे इतना प्यार इतना आशिरवाद दे रहे हैं आप मुझे बताईए आप जो मुझे इतना प्यार देते हैं क्या मैं आप के लिए जिन्दगी खपाऊंगा के नहीं खपाऊंगा आपकी भलाय के लिए जिऊंगा के नहीं जिऊंगा शरीर का कान कान समय का पल पल आपको समर्पित करूंगा आपको विश्वात है ना यही मोदी की गारंटी है मेरे भाईयों भनों अभी मैंने सिंद्री खाद कार खाने को जो फिर से शुरू करने की गारंटी दी थी साल दोहजार अठारा में मुझे सिंद्री के इस खाद कार खाने का सिलान्यास करने का सवभाग्य मिला और आज सिंद्री के इस खाद कार खाने का लोकारपन हो गया आप मुझे बताईए साथियों क्या आपने सोचा था कि एक कारखाना एक दिन फिर से शुरू हो जाएगा सब लोग निरास हो चुके थे ना सबने मान लिया था बज़ हो गया ताला लग गया लग गया माना था कि नहीं माना था लेकिन यह मोदी तो है जिसकी गारंटी में दम है और इसलिए जिसकी आशा भी आपने छोड़ दी थी उसमें भी उर्जा भरने के लिए आपने मोदी को काम दिया है इस खाज कारखाने से यहां युवाओं के लिए हजारों रोजगार के नए आउसर बनेंगे इस खाज कारखाना से पुर्वी भारत के किसानों को बहुत लाब होगा साथियों भाजप का मतलब है भाजपा का मकसद है और वो है विकास विकास तेज विकास जबकि कॉंग्रेस हो या उसके सहयोगी दल वो विकास के सबसे बड़े दुश्मन है अब देखिये उस्ता में उधान आपको यात कराता हूं नौर्थ कर्णपुरा का बिजली का कारखाना यह बहुत बड़ा उधान है इसका शिला न्यात पिछली सदी के अंत में अटल विहारी बाजपई करके गए थे लेकिन फिर कॉंग्रेस की गोटाले बाज सरकार आई और इस प्रोजेक्ट पर ताला लग गया 2014 में मोदी ने इस प्रोजेक्ट को फिर से जिन्दा करने की गारंटी दी थी आज इस बिजली कारखाने से अनेकों घर रोशन हो रहे हैं मोदी ने उन गरिबों की भी चिन्ता की है जिनके घर पहले बिजली कनेक्शन नहीं था सवभागी योजना से हाँ धनबाद में भी करीब एक लाख गरों में पहली बार मुप्त बिजली कनेक्शन लगा है इसलिए तो देश कह रहा है जहां दूसरों से उमिद खत्म हो जाती है वहां से मोदी की गारंटी शुरू होती है साथियों जारखन के आप लोग मोदी की ऐसी अनेक गरंटियों के गवाँ है जो बीते वर्षों में पूरी हुई है देवघर में जारखन के दूसरे एरपोर्ट का सलान्याथ मैंने दोहजार अठारा में किया था साल 2022 में इसके लोगारपन करने का आउसर भी आपने मुझे ही दिया साल दोहजार अठारा में ही मैंने जारखन के पहले एम्श की आधार सिला रखी थी और 2022 में इसका लोकारपन भी आपके ये सेवक मोदी ने किया आज जार्खन देश के उन राज्यों में है जहां रेलिवे का शत्त प्रतीशत बिजली करण हो चुका है जार्खन को अब तक तीन आधुनिक मेड इन इंडिया बंदे भारत ट्रेने मिल चुकी है कुछ दिन पहले ही अम्रित भारत स्टेशन योजना के तहर जार्खन के 27 रेलिवे स्टेशनों के आधुनिक करण पर काम शुरू हुआ है एक साथ 27 स्टेशन पिछले सोधाल में ये काम नहीं हुआ होगा 25 फरवरी को ही जार्खन में अस्पतानों से जुड़ी अनेक परियोजनाओं का सिलान्याद भी किया गया है साथियों जार्खन में तेज विकास के लिए ये जरूरी है कि हाँ कानून व्यवस्ता अच्छी हो शाचन प्रशाचन इमांदार हो लेकिन जब से यहाँ जेमेम और कॉंग्रेस की परिवारवादी ब्रस्टाचारी और तुष्टी करणवाली सरकार बनी है तब से सीतियां बहुत बिगडी है जेमेम का मतलब हो गया है जम करके खाओ जार्खन में रंगदारी बढ़ती ही जा रही है तुष्टी करण के चलते गुष्पैट बढ़ती जा रही है और यहाँ जेमेम कॉंग्रेस के नेताओं का एक ही काम रह गया है अपनी तिजोरियां भरने का इन लोगों ने जार्खन की जनता को लूट कर आपको लूट कर आपके पसीने की कमाई को लूट कर अपने लिए बे नामी संपत्यों के पहाड बना लिये हैं आपने देखी हैं ना यहां किस तरह नोटों की गड्डियां निकल रही हैं मैंनो तो अपनी आखों से कभी नोटों के ऐसे डेर देखे लिए पहली बार टी वी पे देखा क्या जार्खन कमाल कर रहा है कोहले के डेर तो देखे से नोटों के डेर देख रहे हैं और अभी बाबुलाली तो बढ़िया वड़नन किया इसका भायो बहनों यह आपका पैसा है यह जार्खन के गरीब आदिवासियों का पैसा है यह आपका पैसा है आपके बच्चों के भविश्य के लिए पैसा था इसे लूट लिया गया है क्या आप ऐसे लोगों को माप करोगे क्या ऐसी बेमानी जार्खन में चलने दोगे क्या आपका रुप्या कोई लूट ले आपको मंजूर है ऐसे ब्रस्टाचारियों के खिलाब कार्यवाई होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए उनकी जिन्दगी जेलों में जानी चाहिए के नहीं जानी चाहिए जो जन्ता का लूटा है वो लोटाना पड़ेगा ये मोदी की गारंटी है साथियों जम्मोदी ऐसे ब्रस्टाचारियों पर एक्शन लेता है तब ये लोग तरह तरह के बाहने बताते हैं ये लोग जांच से भाग रहे हैं क्योंकि लोग अपने कारणा में जानते हैं जी एमेम और कॉंग्रेस ने आदिवासियों को सिर्फ और सिरफ वोट बैंक ही समझा है जारखन में इतने जनजातिये परिवार है इतने प्रतिभाशाली नवजबान है ये लोग उनको कभी आगे नहीं बढ़ाएंगे ये इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि परिवारवादी अपने ही परिवार की सोचते हैं जबकि मोदी जो भी कर रहा है वो आपके भविश्य के लिए कर रहा है आपके बच्चों के भविश्य के लिए कर रहा है आप मुझे बताइए ये जेमेम को चलाने वाले जो लोग है एक ही परिवार के हैक नहीं है एक ही परिवार के हैक नहीं है वो अपने बच्चों का भला करनेंगे कि आपके बच्चों का भला करेंगे उनको अपने बच्चों की चिंता है कि आपके बच्चों की चिंता है यह मोदी है आप ही मेरे परिवार्जन है आपके बच्चों का भविश यह मारी कारंटी है साथियों धनबाद और आसपास का एक खेत्र उद्यम्यों और समिकों का खेत्र है लेकिन मोदी आपके लिए जो भी योजना बनाता है ये इंडी गड़बंदन वाले उसका विरोध करते हैं क्या फिर उसमें अड़ंगे डालते हैं कोरोना काल में हमने मुप्त राशन की योजना शुरू की लेकिन इंडी गड़बंदन के लोग इसका भी विरोध कर रहे हैं इंडी गड़बंदन वाले चाहते हैं कि मुप्त राशन देने वाली योजना बंद कर दी जाए आप मुझे बताईए भाई गरीब के घर का चूला जलता रहना चाहिए के नहीं आप मुझे बताईए चूला जलता रहना चाहिए के नहीं आप मुझे बताईए गरीब का बच्चा पेट भनरे के बादी सोना चाहिए के नहीं सोना चाहिए क्या गरीब की सेवा मोधी को करनी चाहिए के नहीं करनी चाहिए ये इंडी गट बंदन वाले कितना ही दबाव बनाले लेकिन ये मोदी न जुकने वाला है न हटने वाला है ये मुप्तन आज वाली जो गरीबों की योजना है न वो मोदी चालू रखेगा आगे भी चालू रखेगा ताकि गरीब के घर का चूला जलता रहे साथियों, यहां जारखन के अनेक भाईबहन दूसरे राज्यों में काम के लिए जाते हैं मेरे यहां गुजरात में तो मेरा बहुत लोगों से मिलना होता था मैं कभी सीमा पर जाता हूँ तो वहाँ पर भी काम करने वालों में मुझे मेरे जारखन के भाई बेहन मिल जाते है ऐसे साथियों को उनको भी जहां हो वहाँ मुप्त राशन मिलता रहे हमने इसका भी इंतजाम किया हमने एक देश एक राशनकाड योजना बनाई हम मेरे मज्जूर साथियों को किसी नई जगह पर जाने पर नया राशनकाड नहीं बनाना पड़ता साथियों भारत को विक्सित बनाने में नारी शक्ती की महत्वप्ण भूमिका होने वाली है और मैं देख रहा था जब मैं फुली जीप में आ रहा था जितनी मात्रा में माताई बहने आचिरवाद दे रही थी यह अद्भूत रश्य था इतनी बड़ी तादाद में माताओ बहनों का आना वो भी अभी तो खाना खाना या पकाने का टाइम होता है तब आकर के मोदी को आथिरवाद देने के लिए आ जाएं यह कितना बड़ा प्यार है साथियों यह माताओ बहनों की सेवा बीते दर्स वर्षों में टॉइलेट हो गैस कनेक्शन हो बहनों की ऐसी अनेक समस्यों का समाधान भाजपा ने किया है भारतिय जनता पार्टी ने किया है उजवला की लाभारति बेहनों को बहुत सस्ता गैस सिलिंडर भी बाजपा सरकार ही दे रही है अम्बोदी पानी की समस्या का समाधान करने में जूटा है लेकिन यहां इंडी गडबंदन की सरकार इस काम को भी रोक रही है इतने साल बाद भी जारखन में जल जीवन मिशन का करीब करीब पचात प्रतिशत काम पुरा नहीं हो पाया है जारखन की इंडी गडबंदन की सरकार यहां गरीबों के पक्के घर मनाने में भी रोडे अटका रही है और अभी बाबुलाल जी ने बताया उसमें भी मलाई खा जाते हैं साथियों इंडी गडबंदन की सरकार विकास विरोधी है जनता विरोधी है यह लोग जनता का हक छीन कर सरकार में मौज करने के सिवाए उनके पास कोई वीजन नहीं है जबकि मोधी की कोशिस है कि आपका अधिकार सीधे सीधा आपको मिले आईश्मान भारत के तहट मुप्त इलाज होता है तो सीधा पैसा अस्पताल को पहुँच जाता है पी-म किसान सन्मान निदी सीधे मेरे किसानों के बैंक खाते में पहुँच जाते हैं सीधे समात के विद्यारतियों की स्कॉलर सीफ कोई पिचोलिया नहीं कोई कटकी कंपणी नहीं कोई मलाई खाने वाला नहीं सीधे सबके बैंक खाते में पैसे पहुँच जाते हैं मंदरेगा की मद्दूरी सीधी बैंक खाते में आती है गैस सिलिंडर की सबसीडी सीधी बैंक खाते में आती है मोदी के ऐसे ही कामों ने इंडी गड़बंदन के बिचोलियों का कमिशन बन कर दिया है अब मुझे बताईए जिनकी एक कमिशन बंद हो गए हैं तो मोधी को गाली देंगे के नहीं देंगे देंगे के नहीं देंगे मोधी पर गुसा करेंगे के नहीं करेंगे भाती भाती का जुट भालाएंगे के नहीं भालाएंगे पानी पी पी करके गालिया देते हैं लेकिन उनकी एक भी गाली मुझ तक नहीं पहुँचती है क्योंकि आपके आशिरवात की इतनी मजबुत दिवार है कि एक भी गाली मुझ तक नहीं पहुचने देती है और इसलिए मैं आपको नमन करता हूँ और भाईयों भाणों मेरा पक्का विश्वास है मेरा इस देश की जनता पर विश्वास है इस देश के गाव गरिब किसान पर विश्वास है इस देश की माता और बहनों नवजवान पर विश्वास है और मेरा विश्वास है कि लोग जितना किचड़ उचा लेंगे जितना जादा किचड़ उचा लेंगे उतने ही जादा कमल खिलेंगे साथियों आदिवासी कल्यान और आदिवासी समाज की भागेदारी को बढ़ाना भाजपा सरकार की प्रात्विक्ता इसका सबसे बड़ा प्रमाण तो अलग जार्खन राज का निर्माण ही है यह भाजपाई है जिसने अलग आदिवासी कल्यान मंत्राले बनाया और बीते दस वर्ष में इसके बजेट में पाज गुना बढ़ोत्री की आदिवासी समाज में भी सबसे पीछडी जनजात्यों की पहली बार सूद लेने वाली कोई पार्टी है तो उस पार्टी का नाम भाजपा है मैंने जार्खन सही इन जनजात्यों की विकास के लिए 24,000 करोड रुप्य की पी-म जन्मन योजना शुरू की थी इसके तहट आदिवासी परिवारों के घर बन रहे हैं दूसरी सुविधाएं बन रही हैं रोजगार के साधन बन रहे हैं इसका लाप हमारे जार्खन की बैगा, बिरहौर, बिरजिया, कोर्वा, परहिया, सवारा ऐसी छोटी-छोटी-छोटी आखरी छोर पर बैटी हुई मेरे जनजातिय भाई बहनों को इसका लाब मिल रहा है यह बाजपाल सरकारी हैं जिसने भगवान बिर्शा मुंडा का संग्रालय बनाया उनके जनव दिवस को राष्ट्रिय जनजातिय गवरोव दिवस गोशित दिया साथियों हर गरीब का सपना ही और आप लिख लीजिए आपका सपना आपका सपना ही मोदी का संकल्प है मैं खुद दिन रात इसलिए खपा रहा हूं ताकि देश में गरीबों की मुश्किले कम हैं जितनी कम हो मैं उसके लिए कुछ न कुछ करता रहा हूं मेरे देश के गरीब गरीबी से जल्दी से जल्दी भार निकले बिते दस साल में देश में पचीश करोड गरीब गरीबी से भार आए हैं जब उन पचीश करोड भारतियों की गरीबी दूर हो सकती हैं तो जो अभी भी गरीबी में जी रहा है मोदी पर परोजा किजिए आपकी गरीबी भी जाएगी मोदी का संकल्प है विख्सित भारत के लिए विख्सित जारखन आप लोग यहां से जाएंगे तो मेरा एक काम करेंगे मेरा एक काम करेंगे ऐसा नहीं हाथ उपर करके बताईए तो मानू मेरा काम करेंगे पक्का करेंगे यहां से जाने के बाद अपने घर के आसपाथ गाउं में महले में जो भी लोग हैं उनके पास जाएगा जो आज रेली में नहीं आप आए उनके बाद जुरूर जाईएगा और उनसे कहिएगा कि मोदी जी धनबाद आये थे मोदी ने आपको प्रणाम कहा है मेरा प्रणाम पहुँचा जेंगे हर घर में प्रणाम पहुँचा जेंगे एक बार फिर आप सभी का इतनी विशाल संख्या में आने के लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ और मैं विशेश रुप से जो धूप में तप रहे न उनको फिर से वाए एक बार धन्यवाद करता हूँ मैं देख रहा हूँ एक भी व्यक्ति वहाँ चे हटा नहीं है क्या प्यार है आपका क्या आशिरवाद है आपके ये कभी बोल नहीं सकता हूँ भाईयो मैंनों कभी बोल नहीं सकता हूँ आप इस धूप में तप रहे हैं मोदी कभी वाचिरवाद देने के लिए जिन्दगी में इससे बड़ा कोई सवभागय नहीं होता है मेरे साथ बोलिए भारत माता की दोनों हाथ उपर करके ऐसी ताकट लगाईए भारत माता की जेलों में भी कुझ सुनाई देनी चाहिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद आधाने प्रदान मंत्रे जे